नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? मैच की प्रिडिक्शन ज्योतिष विद्या से करना कितना आसान है और कितना मुश्किल है, ये मैंने अपने हर वीडियो में बताया है कि ये इम्पॉसिबल टास्क नहीं है। ये मुश्किल टास्क जरूर है पर ये इम्पॉसिबल टास्क नहीं है। कल के मैच की अगर बात करें, चेन्नई और कोलकाता के मैच की, एग्जैक्ट मैच ऑलमोस्ट वैसे ही गया जैसे मैंने वीडियो में बताया था। मैंने कहा था 170 स्कोर बनेगा, 170 स्कोर भी यहां पर बन गया। हालांकि जो प्लेयर्स थे वो प्लेयर्स यहां पर नहीं आए थे। आज डुप्लेसी को जैसे मैं प्रायोरिटी पे ले रहा था, डुप्लेसी नहीं खेल रहा था और उसके बाद आफ्टर the toss calculation बहुत क्लोज आ रही थी और कलकत्ता के चांसेस लग रहे थे कहीं ना कहीं, और वैसा ही मैच में, पूरे मैच में ऐसा ही लग रहा था। ढाई घंटे तक जब कलकत्ता डोमिनेट कर रहा था तो वहां यही लग रहा था कि कलकत्ता जीतेगा, बट लास्ट मोमेंट पे एकदम से यहां पर चेन्नई ने जीत के बाजी पलटने की कोशिश करी। हालांकि मैं हमेशा बोलता हूं आईपीएल में बहुत बड़ा स्ट्रक्चर चलता है पीछे बैकग्राउंड में। हमें लगता है कि हमें सिर्फ इतना सा पता है कि कौन सी टीम जीत रही है और कौन सी टीम हार रही है, पर बैकग्राउंड में बहुत बड़ी कैलकुलेशन चलती है इसकी, बहुत बड़ी मैथमेटिक्स चलती है इसकी, जिसका शायद हमें अंदाज़ा भी नहीं है। और मैं अपनी कैलकुलेशन में उसी मैथमेटिक्स को भी यूज़ करता हूँ सो that कि वो और ज़्यादा अच्छी कैलकुलेशन यहाँ पर हो जाए। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आज के मैच के बारे में। यहाँ पर आज का मैच भी उतना ही टक्कर का मैच है। जी हाँ, पंजाब का और राजस्थान का मैच यहां पर होने वाला है और बहुत टक्कर का मैच यहां पर होने वाला है। बहुत कड़ा मुकाबला है पंजाब के लिए भी और बहुत कड़ा मुकाबला है यहां पर राजस्थान के लिए भी। राजस्थान भी पूरी पूरी कोशिश करेगा कि यहां पर मैच वो जीत जाए और साथ ही साथ पंजाब भी यहां पर कोशिश करेगा कि इस मैच को वो जीत जाए और टॉप फोर में अपनी जगह को और भी ज्यादा मजबूत कर दे। अदरवाइज यहां पर पंजाब के लिए रास्ता बहुत मुश्किल हो जाएगा। जी हां, कलकत्ता अगर कल का मैच जीत जाता तो पंजाब के लिए रास्ता और भी मुश्किल हो जाता। ये एक सबसे बड़ा रीजन था कि कल कलकत्ता हारा और आज यहां पर मैच में रोमांच देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि मैं अपने कुछ पहले वाले वीडियोस में बता चुका हूं कि पंजाब का टॉप फोर में आना लगभग लगभग तय है। पंजाब टॉप फोर में आएगा ही आएगा। ये बात मैं तब तब से बोल रहा हूं जब पंजाब पूरी लिस्ट में सबसे नीचे था। आज जहां पर सीएसके है, कुछ दिनों पहले वहां पर पंजाब की टीम थी और तब से मैं बोल रहा हूं कि पंजाब टॉप फोर में आएगा ही आएगा। इसके चांसेस बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिखाई देते हैं और वैसी ही कंडीशन अभी हमने आज के मैच में, आज के टाइम में हमें देख रहे हैं कि पंजाब टॉप फोर में ऑलमोस्ट पहुंच चुका है। बस उससे अपनी जगह यहां पर पक्की करनी है थोड़ी सी, और उस जगह को पक्की करने के लिए पंजाब को आज का मैच जीतना कहीं ना कहीं ज्यादा जरूरी है। अब देखते हैं मैच का रुख कैसे जाएगा, टॉस कौन जीतेगा और पहले बल्लेबाजी यहां पर कौन करने आ सकता है। देखिए, जो पिच है और जिस तरह की कैलकुलेशन है उस तरह से देखा जाए तो जो भी टीम जीतेगी जो भी टीम जीतेगी वो बाद में बैटिंग करना ज्यादा पसंद करेगी। देखिए, बाद में बैटिंग करने वाली टीम का एडवांटेज आज के मैच में ज्यादा रहने वाला है, ये कंफर्म है। अब अगर पंजाब को बाद में बैटिंग करनी है, it means कि टॉस पंजाब को जीतना पड़ेगा। देखिए किस तरह से कैलकुलेशन चल रही है। अगर बाद में टॉस जीतना, बाद में बैटिंग करनी है तो पंजाब को टॉस जीतना होगा। It means कि यहां पर प्रोबेबिलिटी जो है वो पंजाब की थोड़ी सी ज्यादा है। पर अभी कैलकुलेशन के हिसाब से भी देखा जाए तो पंजाब टॉस जीतता है और पंजाब यहां पर बाद में बैटिंग करता है, तो पहले बैटिंग करती है यहां पर राजस्थान। ये हो गया एक पैरामीटर। दूसरे सेक्शन को अगर हम देखें, जहां पर अगर राजस्थान ने टॉस जीत लिया और पंजाब ने पहले बैटिंग कर ली तो मैच में क्या रोमांच आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग मैच देखने को मिलेगा आज भी। अब हम बात करते हैं यहां पर सबसे पहले फर्स्ट क्राइटेरिया को लेके कि पंजाब टॉस जीत रहा है और यहां पर बाद में बैटिंग कर रहा है और पहले बैटिंग कर रहा है यहां पर राजस्थान। अगर ये सिचुएशन बनती है तो देखिए क्या आगे मैच में होता है। सबसे पहले मैं प्लेयर्स के बारे में बता देना चाहता हूं, जो भी लोग मेरे वीडियोस को देख के ड्रीम इलेवन टीम बनाते हैं, खास उनके लिए ये प्लेयर्स के नाम बता रहा हूं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। कल के मैच में मैंने कहा था नीतीश राणा चलेंगे और बहुत अच्छे चलेंगे, और नीतीश राणा यहां पर शानदार बल्लेबाजी करी। अब हम यहां पर बात करते हैं आज के प्लेयर्स के बारे में। देखिए राजस्थान की तरफ से अगर मैं बात करूं तो राजस्थान की तरफ से मैं दो प्लेयर्स को यहां पर लेना पसंद करूंगा। सबसे पहले मैं आज के मैच में स्मिथ को लेना पसंद करूंगा। स्मिथ कहीं ना कहीं टिकेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा खेलने की कोशिश करेंगे, तो इसीलिए स्मिथ को लेना जरूरी है। उत्तप्पा को आप मत लीजिए, आप या तो बेन स्टोक्स को ले सकते हैं और साथ ही साथ संजू सैमसन को ले सकते हैं, पर मैं उत्तप्पा को आज के मैच में प्रेफर नहीं करूंगा। तो आप यहां पर स्मिथ और बेन स्टोक्स को ले सकते हैं। इसके बाद बॉलिंग में आप गोपाल श्रेयस गोपाल को और त्यागी को ले सकते हैं। जोफ्रा आर्चर को आप चाहें तो ले, आज मैं जोफ्रा आर्चर को ज्यादा प्रायोरिटी नहीं दे रहा हूं। ओके, यहां पर अगर हम बात करें पंजाब की तरफ से कौन कौन से प्लेयर्स आप ले सकते हैं, तो पंजाब की तरफ से राहुल, केएल राहुल को जरूर लीजिएगा आज, निकोलस पूरन को जरूर लीजिएगा आज, और मुरुगन अश्विन को आप जरूर लीजिएगा और मोहम्मद सामी को आप जरूर लीजिएगा। ये चार प्लेयर्स आप पंजाब की तरफ से जरूर लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है और बहुत इंपॉर्टेंट ये प्लेयर्स आज यहां पर कहीं ना कहीं काम करने वाले हैं। अगर हम बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, देखिए आज केएल राहुल को आप कैप्टन बना सकते हैं या निकोलस पूरन को आप कैप्टन बना सकते हैं, दो में से जो भी एक आपकी चॉइस हो आप उसे बना सकते हैं। साथ ही साथ स्मिथ को आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वाइस कैप्टन में भी मैं दो नाम दूंगा, यहां पर स्मिथ का नाम दूंगा और या फिर मोहम्मद सामी को आप वाइस कैप्टन यहां पर बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं, देखिए मैच का रुख कैसे जाएगा, कितना स्कोर बनेगा और कौन सी टीम यहां पर जीत सकती है। देखिए आज के मैच की अगर हम बात करें तो अगर यहां पर अगर पंजाब पहले खेलती है और पंजाब अगर फर्स्ट बैट अगर करता है तो पंजाब यहां पर डेफिनेटली बनाएगा बड़ा स्कोर और ये गेम हो जाएगा 190 प्लस का स्कोर। जी हाँ, अगर पंजाब पहले बैटिंग करता है तो कहीं ना कहीं 190 प्लस तक के स्कोर के जाने के चांसेस यहां पर बनते हैं और ये वन साइडेड मैच यहां पर होता हुआ हमें दिखाई देगा और पंजाब हमें जीतता हुआ दिखाई देगा। अगर पंजाब बाद में बैटिंग करता है तो ये स्कोर रहेगा 140 तक का स्कोर। जी हाँ, अगर पंजाब बाद में बैटिंग करता है तो ये स्कोर जाएगा 80 आ, से लेके 140 तक का। और कहीं ना कहीं एक कैलकुलेशन और भी है जो मैं आपको बता रहा हूं कि स्टार्टिंग में आप सभी को लगेगा अगर राजस्थान पहले बैटिंग कर रहा है तो स्टार्टिंग के 10 ओवर यही लगेगा कि राजस्थान जीत सकता है। 10 ओवर में ही जब आपको 80 80 रन दिखेंगे तो आपको लगेगा कि अभी तो बहुत आराम से ये 200 रन टच करेंगे और राजस्थान 10 ओवर में ही जीतता हुआ नजर आएगा। उसके बाद यहां से मैच पलटेगा और स्कोर 130 140 तक ही रुक जाएगा, ऐसे भी चांसेस यहां पर दिखाई देते हैं। तो कहीं ना कहीं आज मेरी जो कैलकुलेशन है और प्लस क्योंकि पंजाब को मैं हमेशा सपोर्ट कर रहा हूं इस इस आईपीएल में, मैं स्पेशली शुरू से पंजाब को सपोर्ट कर रहा हूं, तो थोड़ा सा बायस्ड होके भी मैं पंजाब की तरफ ही आप सभी को बता रहा हूं कि कहीं ना कहीं पंजाब के जीतने की प्रोबेबिलिटी जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा है। हालांकि मैच टक्कर का है, मैच कल के जैसा ही कहीं ना कहीं टक्कर का है, टर्न एंड ट्विस्ट दे, दे सकता है। टॉस क्या होता है और टॉस के बाद क्या कैलकुलेशन निकलती है वो बहुत ज़्यादा मायने रखती है यहाँ पर। उसके बाद एग्जैक्ट रन स्कोर निकल जाता है। देखिए टॉस के बाद क्या क्या फायदे होते हैं। टॉस के बाद हमें टीम पता चल जाती है। जब टीम पता चलती है, टीम के प्लेयर्स पता चलते हैं, तो उन प्लेयर्स की कैलकुलेशन पता चल जाती है और प्लेयर्स के कैलकुलेशन के आधार पर टीम की कैलकुलेशन निकलती है कि ये टीम आज जीत सकती है और ये टीम आज हार सकती है। साथ ही साथ मैच किस तरह से जाएगा वो भी पता चल जाता है और स्कोर कितना होने वाला है उसकी भी आइडिया यहाँ पर लग जाती है, उसकी भी कैलकुलेशन यहाँ पर निकल आती है। तो इसीलिए टॉस का मैं हमेशा एक प्रायोरिटी रखता हूं कि टॉस बहुत इंपॉर्टेंट होता है और आज के मैच में टॉस कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल प्ले यहाँ पर करने वाला है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी को आज का वीडियो अच्छा लगेगा और आज का मैच भी आप सभी को देखने में मजा आएगा। इसके अलावा आप मुझसे कुछ और जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं या फिर अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपकी हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।